Karnataka की सत्ता में कांग्रेस की वापसी हो गई। दो सौ चौबीस सदस्यीय विधानसभा में कांग्रेस के एक सौ छत्तीस विधायकों के साथ कांग्रेस अब सरकार की नीतियां अपने हिसाब से तय करेगी। एक साल बाद लोकसभा के चुनाव होने हैं। राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में इसी साल चुनाव होंगे। इसलिए माना जा रहा है कि कांग्रेस अपने तुष्टिकरण की सियासत को कर्नाटक से धार देने की कोशिश करेगी, ताकि पूरे देश में मुस्लिमों का वोट एक मुश्त उसे मिल सके। और इसलिए सरकार बनते ही कांग्रेस ताबड़तोड़ ऐसे फैसले लेगी जिसका सीधा फायदा उसे मिल सके। कांग्रेस का संकेत साफ है, पी एफ आई को लेकर कांग्रेस का रुख नरम रहेगा और बजरंग दल पर गरम, क्योंकि चुनावी घोषणा पत्र में कांग्रेस बजरंग दल पर बैन लगाने की बात कह चुकी है। कांग्रेस की नई सरकार संगठन पर लगे प्रतिबंध को फिर से खत्म करेगी और जिसे बीजेपी की सरकार ने खत्म किया था, कांग्रेस उस आरक्षण को फिर से बहाल कर सकती है। पी एफ आई पर कांग्रेस की नरमी इसलिए रहेगी क्योंकि इसी कांग्रेस की पूर्ववर्ती सरकार ने सोलह सौ दंगाइयों पर से केस वापस ले लिए थे जो पी एफ आई से जुड़े हुए थे, लेकिन बिना किसी जांच के ऐलान कर दिया गया कि इनका हिंसा में कोई हाथ नहीं है। सितंबर दो हज़ार बाईस में जब केंद्र सरकार ने पी एफ आई पर बैन लगाया, तब कर्नाटक में इसके पचास से भी अधिक आतंकी पकड़े गए थे। एन आई ए की छापेमारी में संगठन के कई अड्डे कर्नाटक में मिले। कर्नाटक में हवाला नेटवर्क के जरिए फंडिंग हो रही थी। कांग्रेस की जीत के बाद कर्नाटक में फिर से मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति तय लग रही है। ऐसे में राज्य सरकार के ढुलमुल रवैये से क्या इस प्रतिबंधित संगठन को फिर से फलने फूलने का मौका मिलेगा? मुस्लिम आरक्षण पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। पच्चीस जुलाई दो हज़ार तेईस को इस मामले की अगली सुनवाई होनी है। सर्वोच्च न्यायालय की तीन सदस्यीय पीठ इस मामले को सुन रही है। भाजपा सरकार मुस्लिम आरक्षण को हटाने के बाद कोर्ट में इस फैसले का बचाव किए, लेकिन अब लगता नहीं कि नई राज्य सरकार का रुख यही रहेगा। इसी तरह Hizab को लेकर राज्य में खूब हंगामा हुआ। इस्लामी कट्टरपंथियों ने Hizab बुर्का के समर्थन में अभियान चलाया। इनकी मांग थी कि शैक्षणिक संस्थानों में यूनिफॉर्म के नियमों को धता बताकर मुस्लिम छात्राओं को बुर्का पहनने की इजाजत मिले और इस मामले की भी सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। ये सुनवाई भी सुप्रीम कोर्ट में चल रही है। कर्नाटक सरकार ने साफ कर दिया था कि स्कूल कॉलेजेस में Hizab की अनुमति नहीं है। हाईकोर्ट ने इस फैसले को भी सही ठहराया था। Bureau report, news of India.